तो हेलो फ्रेंड स्वागत एक और नई वीडियो में आज हम लोग एक अन्बॉक्सिंग करेंगे मैंने एक एमेजॉन से अभी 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 मेंपा डिलेवर वी आप देख सकते हैं मैं कोल के देख चुका हूँ आज हम लोग अन्बॉक्सिंग करेंगे हमारी SSD मैंने एक SSD मंगाई थी कुछ दिन पहले सिस्टम को तेज करने के लिए आप जानते हैं सॉलिड इस्टेट ड्राइव सिस्टम में डालते ही बहुत तेज कंप्यूटर काम करने लग जाता है आप देख सकते हैं इसका बॉक्स होगे रहा है यहां वीचे डिस्क्राइब करा गया है कि यह 240 GB की है इसको सबसे पहले आगे बढ़ने पहले इसका दाम देख लेते मैंने अब भी मैं लिंक दे दूंग आपको 400 ुपे इसकी प्राइज आप जानते हैं इस जिए बहुत में इंग आती है बहुत कोष्टली होती पर इसकी डाटरा ट्रांस्इंग ड्रेट होती जो बहुत देज होती है जो आप अपने नॉर्मल काम बूlt डिस्पीट बहुत देज हो जाती इसको डालने से तो आज मैं मंगाई है मैं आप इसको आप देख लेते बॉक्स में मैं 4,000 रुपे मंगाई है आप देख सकते हैं यह ग्री ने वैस्टन डिजिटल ग्रीण इंग की चार पांच सीरीज आती इंगरी इसको काफी स्लिम में यह आप देख सकते हैं वैस्टन डिजिटल ग्रीण साटा 240 डीबी साटा साटा एससडी सॉलीड इस्टे ड्राइब मैं आपको खोल की बटा देता हुआ यह इदर देख लेते कुछ पेपर वक्ट दे रखा हमको मेरे इसको तो हम खेर साइड रच देते हैं हमारे लिए हमारी में में यूनिट तो यह हमारी लाइब कर लेते हैं कि दोस्तों जो first feel है काफी स्लीम है और वजन तो बिल्कुल है नहीं आप ऐसा समझ लीजीए कुछ मैसूस भी नहीं होता है इतनी स्लीम है और बिल्कुल वेड़ तो बहुत कम है तो दोस्तों मैं एक ही सलह दूंगा अगर आप अपने system में मतलब लैग होता है हैंग होता है त प्रेडिशनल हमारे चल रही थी है वह हाड राइव आप जानते हैं मुविंग पार्ट होता है अंदर राउटर लगा होता है मेगनेटिक फील्ड उसमें डाटा स्टोर होता है इसमें ऐसा कुछ नहीं है इसमें नॉर्मल मेमोरी काड के जैसे अंदर चिप लगी होती अल्ट चार जार रुपे में लिए तो आप ज्यादा ज्यादा इसको तो आप ऐसे कर सकते हैं अपना विंडो इंस्टॉल कर सकते हैं और जो सेकेंडरी काम होगा उसके लिए आप वन टीबी की हाटर डार सकते मैंने भी यही कर रखा है तो दोस्तों ही छोटा सा वीडियो था इसम सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ग्रू करने मदद करें दोस्तों ऐसी और अन्बोक्सिंग में लेकर आता रूंगा थैंक यू एंड टेक केर बाइवाई